ऐसे ही का तमाम ये कंगो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर। हफ्ते के पहले Money Central में आपका स्वागत है। मेरे साथ स्टूडियो में हर रोज की तरह Money9 के एडिटर Anshuman Tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू करूँ उससे पहले आपको दिखाता हूँ ऑन द शो आज के Money Central में कौन से मुद्दे, कौन सी खबरें आज का हिस्सा हैं। शुरुआत होगी नए टेली नए telecom बिल पर तनातनी, सरकार को moonlighting पसंद है, भारत में कौन ले रहा सबसे ज्यादा कर्ज, इस पर Money9 की स्पेशल रिपोर्ट होगी। गैस की कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी की आशंका और गहराई रुपए की गिरावट और यूरोप की दहलीज तक पहुँच गई मंदी। ये आज बड़ी खबरें हैं जो Money Central का हिस्सा हैं। शुरुआत telecom बिल से। नए telecom बिल पर सरकार के दो विभाग आमने सामने हैं। रिपोर्ट्स की माने तो नए telecom बिल के ड्राफ्ट में ब्रॉडकास्ट और ओटीटी सेवाओं को telecom सेवाओं के दायरे में रखे जाने पर सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने आपत्ति जताई और इसे अपने क्षेत्र में अतिक्रमण माना है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय का कहना है कि दूरसंचार विभाग ने उनको जानकारी दिए बगैर ये विषय अपने अंदर शामिल कर लिए हैं, जबकि इस पर उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। दूरसंचार विभाग से इस पर सफाई मांगी। सर, ये पूरा विवाद क्या है?
हाँ, शुभ Money Central के इस पहले संस्करण में इस सप्ताह के आपका स्वागत है। अब दूरसंचार क्षेत्र में हमेशा से शुरुआत से हम देख रहे हैं कि सूचना प्रसारण मंत्रालय और दूरसंचार मंत्रालय के बीच, दूरसंचार विभाग के बीच रेगुलेशन को लेकर और टर्फ को लेकर एक किस्म का झगड़ा चलता रहता है। और अब फिर एक बार लंबे समय के बाद, लगभग एक दशक के बाद नए telecom कानून की तैयारी चल रही है, तो झगड़ा शुरू हो गया है। मौजूदा परिस्थितियों में telecom sector के पास या दूरसंचार विभाग के पास लाइसेंस देने के अधिकार हैं, जबकि कंटेंट से संबंधित नियम बनाने के अधिकार आई एंड बी मिनिस्ट्री के पास हैं। यानी आपके पास जो डीटीएच सर्विस आ रही है उसमें क्या दिखाया जाएगा, कैसे दिखाया जाएगा, चैनल क्या ब्रॉडकास्ट करेंगे, उसकी लाइसेंसिंग के अधिकार आई एंड बी मिनिस्ट्री के पास हैं, पर जो नेटवर्क और उससे जुड़ी हुई सुविधाएँ उसके लाइसेंसिंग के अधिकार टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के पास हैं। जो नया कानून आया है, इस ड्राफ्ट टेलीकम्युनिकेशन बिल में ब्रॉडकास्टिंग को टेलीकम्युनिकेशन सर्विस के तौर पर डिफाइन कर दिया गया है और यहां से पूरा पूरा विवाद शुरू होता है। आई एंड बी मिनिस्ट्री ने कहा है कि ब्रॉडकास्टिंग टेलीकम्युनिकेशन सर्विस का हिस्सा नहीं हो सकता और जिस तरीके की खबरें और चर्चाओं में है कि आई एंड बी मिनिस्ट्री ने सरकार को ये चिट्ठी लिखकर अपने अपने ही विभाग के, के इस फैसले पर सवाल उठाया है। खासतौर पर जो ओटीटी सर्विसेज हैं, over the top communication services हैं, जिन्हें डिफरेंट telecom नेटवर्क के जरिए लोगों को उपलब्ध कराया जाता है, जो चाहे आपके घर आने वाला ब्रॉडबैंड हो या आपके मोबाइल में चलने चलने वाला ब्रॉडबैंड हो या टेलीकम्युनिकेशन हो, उसको लेकर, उसकी लाइसेंसिंग को लेकर अब भारत में इन दोनों विभागों के बीच एक, एक बड़ी खींचतान शुरू होने वाली है। लाइस-, एक दिलचस्प बात यहाँ यह है कि भारत के दूरसंचार क्षेत्र में अभी भी टर्फ को लेकर या दोनों मंत्रालयों के विभाग, विभागों के पास क्या अधिकार और कौन से क्षेत्र हैं, इसे लेकर पिछले 25 साल में भी कोई स्पष्टता नहीं आ पाई है, जबकि दोनों का रेगुलेटर एक ही है, telecom रेगुलेटरी अथॉरिटी टीआरएआई ही एक रेगुलेटर है दोनों का, जो दोनों तरीके के विवादों का निपटारा करता है और दोनों मंत्रालयों को नियम कानून बनाने के लिए सिफारिशें करता है। अब, अब जबकि ये विवाद नया, नए सिरे से सामने आया है तो हो सकता है सरकार ये स्पष्ट करे कि ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के पास क्या अधिकार हैं और टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के पास कौन से अधिकार हैं।
ये बात हुई एक झगड़े की। एक झगड़ा इन दिनों और चर्चा में है। आईटी सेक्टर में Moonlighting यानी एक नौकरी के रहते कमाई के लिए दूसरी जगह काम करने को लेकर सरकार और इंडस्ट्री डिपार्टमेंट में दो राय हैं, दोनों एकमत नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक एवं आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि आईटी कंपनियों को ऐसे कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करनी चाहिए जो Moonlighting कर रहे हैं, जबकि कई सॉफ्टवेयर कंपनियों ने Moonlighting की वजह से अपने कई कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है। हालाँकि कुछ स्टार्टअप्स ने अपने कर्मचारियों को इसकी अनुमति भी दी है। सर, सरकार क्यों सहमत नहीं है इस मामले में उद्योग के साथ?
सरकार की प्रतिक्रिया, राजीव चंद्रशेखर की प्रतिक्रिया थोड़ी चौंकाने वाली थी, क्योंकि आईटी इंडस्ट्री इस पूरे मामले में भी कोई कानून, नियम, श्रम कानूनों की व्यवस्था नहीं। Moonlighting क्या है इस पर हम आप Money Central का एक पिछला पैकेज देख सकते हैं, जहां हमने विस्तार से मून, Moonlighting पर चल रहे विवाद पर रोशनी डाली थी और आपको बताया था कि क्या हो रहा है। दरअसल एक कंपनी में काम करते हुए किसी दूसरी कंपनी के लिए काम करने को Moonlighting कहा जाता है। उद्योग दो हिस्सों में बटा है और सरकार एक हिस्से के साथ आकर खड़ी हो गई है। पहले हम शुभम देखें कि उद्योग किस हिस्से में बटा हुआ है। जो सॉफ्टवेयर कंपनियां हैं वो ये मानती हैं कि ये बिजनेस प्रैक्टिसेस के खिलाफ है कि उनकी कंपनी में काम करने वाला आदमी अपने अतिरिक्त समय में तो किसी दूसरी कंपनी के लिए काम करे, और यही वजह थी कि wipro ने इसका खुलकर विरोध किया, कुछ कर्मचारियों को निकाला भी। पूरी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री ये मानती है कि चूंकि वो कोड बना रहे हैं, उनके पास स्पेशल सूचनाएं हैं, वो किसी कंपनी के लिए ऑर्डर पर काम कर रहे हैं, तो उनकी कंपनी की का कर्मचारी कहीं दूसरी जगह काम करेगा, ये इंटीग्रिटी के खिलाफ है। दूसरी तरफ स्टार्टअप कंपनियों का पूरा बिजनेस मॉडल इस तरीके का है, इसलिए स्विगी जैसी कंपनियों ने Moonlighting की पॉलिसी बनाकर इस बात की इजाजत दे दी, क्योंकि उबर, ओला, स्विगी जैसी कंपनियां चाहती हैं कि लोग उनके साथ भी काम करें और दो तीन जगह अलग अलग काम करें। ये बहस बजाय इसके कि सरकार को इस इस मामले में कुछ नियम स्पष्ट करने चाहिए थे या उद्योगों को करना चाहिए, सरकार की तरफ से ये आया कि Moonlighting को पर आ, करने वाले कर्मचारियों पर सख्ती नहीं होनी चाहिए। इस मामले में जो राजीव चंद्रशेखर का बयान बयान है वो इस तरफ से इशारा करता है कि शायद सरकारें चाहती है कि रोजगार के अवसर जहां भी मिल रहे हैं वो बनते रहें, बनते रहें लोगों को, क्योंकि बेरोजगारी राजनीतिक रूप से बड़ा दबाव बन रहा है।
बनते रहें।
ऐसी स्थिति में यदि लोगों को दो तीन जगह काम करने का मौका मिल रहा है तो वो, वो अनुचित नहीं है, क्योंकि राजीव चंद्रशेखर ने जो कि सरकार के मंत्री हैं, उन्होंने ये कहा है कि आ, इंडस्ट्री में टैलेंट डेफिसिट है, अच्छे लोगों की कमी है और इसलिए अगर लोग एक दो जगह जाकर काम करने की कोशिश कर रहे कर रहे हैं तो इसे आ, ये जो मॉडल चेंज हो रहा है बिजनेस का, इसे भारत की आईटी कंपनियों को समझना चाहिए। मुझे यह लगता है कि ये ये पूरा विवाद दो हिस्सों में बट गया है। स्टार्टअप कंपनियों का जो रेवेन्यू मॉडल है, जो बिजनेस मॉडल है, वो अब एक एम्प्लॉय को अलग अलग जगह से दो तीन जगह से काम करने की छूट देता है ताकि उनके ऊपर पूरी लागत ना आए और वो उतने ही घंटे उससे काम ले सकें जितनी वो सेवा प्रोड्यूस कर रहा है। जैसे कि आप स्विगी, जोमेटो या ओला ओला के के आ, में काम करने वाले लोगों को देख सकते हैं। जबकि आईटी कंपनियां चाहती हैं कि उनकी कॉन्फिडेंशियलिटी के लिए, उनके सिस्टम की समझ के लिए और लंबे समय तक उनकी कंपनी में वैल्यू एड करने के लिए Moonlighting की छूट ना दी जाए। सरकार क्या नियम बनाएगी, कानून बनाएगी, इससे तय होगा कि भारत में इन गिग वर्कर्स का भविष्य कैसा होने वाला है।
जीएसटी में टैक्स चोरी या हेराफेरी के मामलों में सजा के प्रावधान के कुछ नियमों में सरकार ढील दे सकती है। रिपोर्ट्स की माने तो गैर जमानती अपराध के लिए टैक्स चोरी की लिमिट को 5 करोड़ से बढ़ाकर 20 करोड़ रुपए किया जा सकता है। 20 करोड़ से कम की हेराफेरी का मामला सामने आने पर बैंक खातों को सीज करने का प्रावधान हो सकता है। हालांकि इस पर अंतिम फैसला जीएसटी काउंसिल की बैठक में होगा। सर, ये प्रावधान क्यों लाया जा रहा है, इसके पीछे की कहानी क्या है?
काफ़ी शिकायतें हैं जीएसटी के कानूनों में सख्ती को लेकर और उद्योगों की तरफ से और व्यापारियों की तरफ से सरकार पर लगातार एक कहा जा रहा था कि जीएसटी के कानून सी, सीमा से अधिक सख्त हैं। तो ये जो नए कानून बनाए जा रहे हैं इनमें एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि जो छोटे छोटे अपराध हैं, टैक्स चोरी के छोटे छोटे मामले हैं जिनमें कि समय पर रिटर्न फाइल नहीं करना या इनपुट टैक्स क्रेडिट का सही भुगतान नहीं करना या सूचना नहीं देना, इसकी कंपाउंडिंग की सुविधा दी जाए। टैक्स कानूनों में छोटे छोटे ऑफेंसेस को एक साथ जोड़कर उन पर पैरवी करना, उन पर कार्रवाई करने की व्यवस्था है। तो पहली चीज़ तो ये है कि जो संकेत मिल रहे हैं उस हिसाब से जीएसटी काउंसिल के सामने प्रस्ताव जाएगा कि वो जो माइनर ऑफेंसेस हैं जीएसटी से जुड़े हुए उनकी कंपाउंडिंग की जाए ताकि व्यापारी को अगर उससे कोई गलती या चूक होती है तो उसे हर कानून, हर चूक के लिए उसका उत्पीड़न ना हो और उसे उस, उसको सजा मिलने या उस पर पेनाल्टी पेनाल्टी लगाने जैसी स्थिति ना आए।
नो।
और दूसरी चीज़ ये है कि क्रिमिनल ऑफेंसेस को लेकर काफ़ी सवाल उठ रहे हैं और ये माना जा रहा है कि जीएसटी में जो आपराधिक मामला बनता है जिन टैक्स नियमों के उल्लंघन पर, उसे ठीक उसे उसे थोड़ा सा रिलैक्स किया जाए और बेहतर किया जाए। पाँच करोड़ रुपए तक का अगर टैक्स उल्लंघन अब होता है इस समय तो उस पर आपराधिक मामला बनता है, जिसे बढ़ाकर बीस करोड़ रुपए तक करना किया जा रहा है। अरेस्ट को शायद गिरफ्तारी को व्यापारी की, की व्यापारी को अपवाद माना जाएगा। हालांकि सरकार ऐसा मानेगी कि नहीं ये अलग बात है, या जीएसटी काउंसिल ऐसा मानेगी कि नहीं मानेगी, लेकिन जीएसटी का एडमिनिस्ट्रेशन ये चाहता है कि बैंक अकाउंट अटैच करना और इस तरीके की प्रक्रियाओं को अपवाद स्थिति में इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि जीएसटी एक एक, एक सचल प्रक्रिया है जिसमें हर महीने व्यापारी अपने रिटर्न भरता है, व्यवस्थाएं करता है, उससे होने वाली गलतियों पर पर थोड़ा सा थोड़ी सी सख्ती कम की जाए।
अगस्त के दौरान देश में तैयार स्टील के निर्यात में छियासठ फीसद की भारी गिरावट आई है और आयात बारह फीसद बढ़ गया है। स्टील मंत्रालय के आंकड़े बताते हैं कि अगस्त के दौरान देश में सिर्फ चार दशमलव पाँच चार यानी साढ़े चार लाख टन के आसपास स्टील निर्यात हुआ है, जबकि आयात चार दशमलव चार दो लाख टन स्टील किया गया है। स्टील की कीमतों को नियंत्रित करने के लिए सरकार ने इस साल मई में स्टील के निर्यात पर शुल्क लगाया था। इसके बाद कीमतें तो घट गईं, लेकिन निर्यात बुरी तरह प्रभावित हुआ। हालांकि कीमतें घटने के बावजूद आयात भी बढ़ने लगा है। सर, आपको लगता है कि ऐसी स्थिति में अब सरकार स्टील की जो ड्यूटी लगाई थी उसने उसका रिव्यू कर सकती है, उसकी समीक्षा कर सकती है?
समीक्षा की बात चर्चा में आ रही है, बल्कि आ, यूनियन स्टील मिनिस्टर ने पिछले दिनों उनका एक बयान भी चर्चा में था कि वो सरकार से इस बात के लिए बात कर रहे हैं, उनसे उद्योगों ने बात की है कि ये स्टील पर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई गई थी महंगाई को थामने के लिए, इसे रोका जाए क्योंकि इससे पर्याप्त नुकसान हो चुका है। आंकड़े बताते हैं कि भारत से स्टील का निर्यात गिरा है। निर्यात गिरने से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि स्टील के बाजार में दुनिया में प्रतिस्पर्धा बहुत ज़्यादा है। भारतीय कंपनियों को बहुत बड़ी मुश्किल से उस प्रतिस्पर्धात्मक बाजार में अपनी जगह बनाने का मौका मिला था। एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाने से महंगाई तो कम हुई या नहीं हुई ये एक अलग बात है, लेकिन भारतीय कंपनियों की प्रतिस्पर्धात्मकता पर और उनकी कॉम्पिटिटिवनेस पर बाजार में काफ़ी असर पड़ा और इसलिए उन्होंने चीन के सामने और कुछ अन्य देशों के सामने बाजार को लूज करना शुरू कर दिया है। इस तरह के तरह के एक संकेत है कि शायद सरकार एक्सपोर्ट ड्यूटी को, को कम करने या हटाने पर गंभीरता से विचार कर रही है, लेकिन अभी फिलहाल स्पष्ट रूप से इस तरफ इसकी घोषणा नहीं की गई। लेकिन निर्यात गिरने के, स्टील का निर्यात गिरने के और भारतीय कंपनियों के बाजार में पिछड़ने के आंकड़े ज़रूर इस बात की तरफ चेतावनी देते हैं, इशारा करते हैं कि ये नीति आंशिक रूप से ही सफल रही, पूरी पूरी तरह से इसने महंगाई रोकने में उतनी मदद नहीं की जितना कि निर्यात के मोर्चे पर नुकसान किया है।
नुकसान किया, बिल्कुल। अब समय हो गया है Money9 की स्पेशल रिपोर्ट का। स्पेशल रिपोर्ट आज है क्रेडिट ग्रोथ को लेकर। देश में कर्ज की मांग लगातार बढ़ रही है, ये सुर्खियां आप और हम पढ़ रहे हैं, लेकिन जानना ही जरूरी है कर्ज कौन ले रहा है, कितने ले रहा है। आपको ये सब कुछ बताएगी Money9 की ये स्पेशल रिपोर्ट।
बैंकों से कर्ज की मांग पिछले कुछ दिनों से लगातार बढ़ रही है। मानो कर्ज लेने की होड़ मची हो, और वो भी ऐसे समय जब कर्ज लगातार महंगे हो रहे हैं। मई से अब तक रिजर्व बैंक पॉलिसी दरों में 140 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी कर चुका है और आरबीआई की बढ़ोतरी के बाद सभी बैंकों ने हर तरह का कर्ज महंगा कर दिया है। घर, गाड़ी और एजुकेशन सहित सभी पर्सनल लोन महंगे हो गए हैं। इसके अलावा इंडस्ट्री और सरकार के लिए भी कर्ज महंगा हुआ है, लेकिन महंगे कर्ज के बावजूद लंबे समय से क्रेडिट ग्रोथ दहाई के आंकड़े में बनी हुई है और 9 सितंबर तक पिछले तीन पखवाड़ों में क्रेडिट ग्रोथ 15 फीसद के ऊपर दर्ज की गई है। 9 सितंबर को खत्म पखवाड़े में तो ग्रोथ 16 फीसद से भी ऊपर थी।
कर्ज की बड़ी मांग के लिए पिछले साल के बेस इफेक्ट को भी वजह माना जा रहा है। पिछले साल कोरोना की वजह से कर्ज के लिए ज्यादा मांग देखने को नहीं मिली थी, लेकिन इस साल कोरोना का असर खत्म हो गया है और अर्थव्यवस्था रिकवर कर रही है। इसी रिकवरी के साथ कर्ज के लिए मांग भी बढ़ रही है और उन्हीं सेक्टर के लिए ज्यादा मांग है जो कोरोना की वजह से ज्यादा प्रभावित हुए थे। जुलाई अंत तक सर्विस सेक्टर के लिए कर्ज की मांग 16 फीसद से ज्यादा बढ़ी है। साथ में पर्सनल loans के लिए भी मांग में 18 फीसद से ज्यादा का उछाल आया है। इंडस्ट्री की बात करें तो छोटे और मझोले उद्योग ही कर्ज उठा रहे हैं। बड़े उद्योगों के लिए ग्रोथ ज्यादा नहीं है और उन बड़े उद्योगों में भी कई सेक्टर ऐसे हैं जहां पर कर्ज की ग्रोथ बढ़ने के बजाय घटी है। जुलाई अंत तक पोर्ट से डील करने वाले उद्योग में कर्ज की मांग करीब 30 फीसद कम रही है। पेट्रोकेमिकल उद्योग में 12 फीसद से ज्यादा, रेलवे में 10 फीसद से ज्यादा और कंस्ट्रक्शन उद्योग में कर्ज की मांग 3 फीसद से ज्यादा घटी है। शुगर के लिए भी कर्ज की मांग में कमी आई है, यानी कर्ज की मांग का संतुलन ठीक नहीं है। मांग कहीं ज्यादा है तो कहीं घट रही है। हालांकि कुल मांग देखें तो पिछले साल से ज्यादा ही है। लोग ज्यादा ब्याज पर भी कर्ज लेने से पीछे नहीं हट रहे और आने वाले त्योहारी सीजन में कर्ज के लिए मांग बढ़ने की संभावना और भी ज्यादा है। ऐसी परिस्थिति में रिजर्व बैंक के लिए चुनौती बढ़ गई है। लोगों के हाथ से नकदी कम करने के लिए आरबीआई लगातार ब्याज दरें बढ़ा रहा है, लेकिन लोग महंगे ब्याज पर भी कर्ज उठा रहे हैं। यही वजह है कि बैंकों के पास अब लिक्विडिटी की कमी होने लगी है और इस हफ्ते की बैठक में रिजर्व बैंक इन तमाम पहलुओं को ठीक करने के लिए कदम भी उठा सकता है। Money9 के लिए मनोज कुमार।
सर, ये स्पेशल रिपोर्ट बता रही है कि पर्सनल लोन लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन आज एक खबर छपी है जिसमें तमाम बैंकों ने, सरकारी बैंकों ने ज़्यादातर, क्योंकि ज़्यादातर सरकारी बैंक ही एजुकेशन लोन देते हैं, एजुकेशन लोन को लेकर चिंता जाहिर की है। ऐसा क्यों?
ये रिपोर्ट दो महत्वपूर्ण रुख बताती है। अगर आप बड़ी पिक्चर देखने की कोशिश करें क्रेडिट ग्रोथ रेट की, तो आपको लगेगा कि ये रिकवरी का रिफ्लेक्शन है, अर्थव्यवस्था में रिकवरी आ रही है। पर प्रमुख रूप से कर्ज की ज़रूरत जिनका उद्योगों को है, जिनके नए निवेश से रोजगार आने हैं, वो निवेश ही नहीं कर रहे हैं। वित्त मंत्री को खुद कहना पड़ा कि भारत के उद्योगपति निवेश क्यों नहीं कर रहे हैं। ये आश्चर्यजनक बात थी, क्योंकि उनको टैक्स की रियायतें भी दी गई, सस्ता कर्ज भी दिया गया। इस आंकड़े में ज़्यादा ज़्यादा बड़ी ग्रोथ हमको पर्सनल लोन के सेगमेंट में दिखती है, जैसा कि शुभम बता रहे हैं। उन उस पर्सनल लोन के सेगमेंट में भी वो सारे लोग हैं जो शायद रिटेल ज़रूरतों के लिए सामान की खरीद के लिए के लिए और अपनी निजी ज़रूरतों के लिए कर्ज ले रहे हैं। ये फिनोमेना थोड़ा और गंभीरता से विश्लेषण मांगता है शुभम, क्योंकि बढ़ती ब्याज दरों के बीच जो लोग अभी मॉरिटोरियम से बाहर निकले हैं या ऐसे लोग जिन जिन जो अभी कोविड के लॉकडाउन के दौरान कर्ज नहीं चुका पाए, उन्हें मॉरिटोरियम लेना पड़ा, क्या उसके बाद भी लोग पर्सनल लोन लोन बढ़ा रहे हैं? एक महत्वपूर्ण बात यह हमें देखना पड़ेगा कि इसका असर महंगी ब्याज दरों के तौर पर क्या आ, में क्या दिखता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ हमें दिखाई दी वो दिख रही है एजुकेशन लोन के सेक्टर में। एजुकेशन लोन के पोर्टफोलियो में डिफ़ॉल्ट रेट लगभग आठ फीसदी के आसपास पहुंच रहा है, जो आंकड़ा हमें रिजर्व बैंक से और बाकी जगह से मिल रहा है। इस कैटेगरी में एनपीएस करीब करीब आउटस्टैंडिंग एजुकेशन लोन अस्सी हज़ार करोड़ रुपए थे जून के एंड में, और एनपीएस सात दशमलव आठ दो फीसदी के आसपास पहुंच गए हैं एजुकेशन लोन कैटेगरी में। और इसके बाद बैंक अब थोड़ा सतर्क हो रहे हैं। इसकी दो बड़ी वजह हैं। एजुकेशन लोन जो लिए गए थे वो अर्थव्यवस्था में मांग के बाद नई नौकरियां मिलने की संभावनाओं पर लिए गए थे। कोविड के दौरान नौकरियों का बाजार पूरी तरह ध्वस्त हो गया। जिन लोगों को नौकरियां मिलनी थी और उससे मिलने वाली तनख्वाहों के बदले उन्हें लोन मिले थे ताकि वो आने वाले समय में जो वेतन मिलेगा उससे अपनी तनख्वाहें चुकाएंगे, वो नहीं हुआ और इसलिए एनपीएस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, एजुकेशन लोन की किश्तें टूट रही हैं। इधर वित्त मंत्रालय ने हाल में वित्त में एक जो मीटिंग की थी बैंकों की, उसमें यह कहा था कि एजुकेशन लोन लोन का पोर्टफोलियो और बढ़ाया जाए, बच्चों को, पढ़ने वाले बच्चों को और ज़्यादा लोन दिए जाएं, इनके डिले कम किए जाएं। लेकिन दूसरी तरफ जो जो एनपीएज हैं या जो फंसे हुए कर्ज शिक्षा के क्षेत्र में बढ़ रहे हैं, उसके कारण बैंक अपने आप को इस मुश्किल में महसूस कर रहे हैं, क्योंकि वैसे भी भारत में ओवरऑल पर्सनल लोन के पोर्टफोलियो में एजुकेशन लोन का हिस्सा छोटा है और वहाँ भी जो एनपीएस का बढ़ना इस नए उभरते हुए लोन बाजार के लिए अच्छा संकेत नहीं है।
अब एनर्जी इन्फ्लेशन से लेकर आ, को लेकर दो बड़ी खबरें हैं। एक अच्छी खबर है, एक खराब खबर है। मतलब एक खबर आपको राहत देगी और दूसरी थोड़ी चिंता बढ़ाएगी। पहले राहत वाली खबर सुनिए। विदेशी बाजार में ब्रेंट क्रूड का भाव 9 महीने के निचले स्तर यानी चौरासी डॉलर तक आ गया है। डब्ल्यूटीआई क्रूड अठहत्तर डॉलर के भी नीचे लुढ़क गया है। कच्चे तेल की कीमतों में आई इस गिरावट की वजह से पेट्रोल डीजल के सस्ता होने की उम्मीद बढ़ी है। हो सकता है सरकार त्योहार पर आपको ये राहत दे कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में कुछ गिरावट लाई जाए। लेकिन वहीं एक चिंता की खबर यह है कि नेचुरल गैस की कीमतों में बढ़ोतरी का अनुमान है। अक्टूबर में सरकार की तरफ से अगले छह महीने के लिए नेचुरल गैस की कीमतों को तय किया जाना है और आशंका यह है कि कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो सकती है और अगर ऐसा हुआ तो आपके घर पहुंचने वाली PNG या गाड़ियों में पड़ने वाली CNG महंगी हो जाएगी। सर, पहला सवाल मेरा गैस पर ही है कि गैस की कीमतों में कितनी बढ़ोतरी की आशंका है?
शुभम, जो ताज़े आकलन मिल रहे हैं, अक्टूबर के पहले सप्ताह में नई गैस की कीमतें आ जाएंगी, क्योंकि इस पर जो कमेटी हर छः महीने में फैसला करती है वो उसने रिव्यू करना शुरू कर दिया है। ये कीमत अभी 6.1 यूएस डॉलर है, जिसे ब्रिटिश थर्मल यूनिट में नापा जाता है। इसे बढ़ाकर पर मिलियन ब्रिटिश थर्मल यूनिट में नापा जाता है, इसे बढ़ाकर नौ dollar British therm per million British thermal unit के स्तर पर ले जाया जा सकता। और यह शायद भारत के बाजार में अभी तक की गैस की सबसे ऊंची कीमतें होंगी, क्योंकि हम गैस की कीमतों में पिछले छः सात महीनों से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी काफ़ी बढ़ोतरी देख रहे हैं।
ऊँची कीमत
एक, एक दौर एक महीने पहले था जब दस डॉलर तक की कीमत गैस की पहुँच चुकी थी।
आ गई।
तो अगर छः से ये नौ पहुंचती यानी तीन डॉलर के आसपास की बढ़ोतरी होती है गैस की कीमत में, तो ये रिकॉर्ड गैस की की कीमत होगी। और इसके बाद इस गैस की कीमत का फ़ायदा भारत में गैस में नेचुरल गैस की आपूर्ति करने वाली कंपनी ओएनजीसी को और जो रिलायंस भारत में नेचुरल गैस की आपूर्ति करने वाली प्रमुख कंपनियों में से उनको मिलेगा। लेकिन इसका सबसे बड़ा असर भारत में PNG और CNG की आपूर्ति पर पड़ेगा, जिसकी कीमतों में हम पिछले दिनों से में लगातार बढ़ोतरी देख रहे हैं। अब इसमें यहाँ एक और बड़ी चुनौती यह है कि भारत के बाजार में गैस की शॉर्टेजेस भी हैं, जिस पर हम लगातार बात करते रहे हैं, क्योंकि भारत की सबसे बड़ी गैस इंपोर्टर गेल, जिसे गैसप्रॉम से गैस मिलनी थी, उससे वो उससे उतनी आपूर्ति नहीं हो पा रही है। और यूरोप के देशों की मांग की वजह से मध्य पूर्व के गैस एक्सपोर्टर्स या बड़े देश अब यूरोप को गैस की आपूर्ति कर रहे हैं। तो गैस की कीमतों में महंगाई जिन जगहों पर एलपीजी का इस्तेमाल नहीं होता बल्कि PNG का इस्तेमाल होता, उनके घरों में महंगाई लेकर आएगी और CNG की कीमतें तो हम लगातार बढ़ती देख ही रहे हैं।
सर दूसरा सवाल कच्चे तेल पर, कच्चे तेल की कीमतों में आगे आपको क्या रुख बनता दिख रहा है? अभी पिचासी चौरासी डॉलर पे हम ट्रेड कर रहे हैं, यहाँ आपको कैसी संभावना दिखती है?
कच्चे कच्चे तेल की कीमतों में आ, में हमें मंदी की जो आशंकाएं बाजार बनती दिखाई पड़ी और जैसा अंतर्राष्ट्रीय बा, बाजार से संकेत मिल रहा था कि जब अमेरिका में ब्याज दरें बढ़ेंगी तो उसका असर हमें दिखाई देगा, तो कच्चे तेल की कीमतें हमें नब्बे डॉलर से नीचे आती दिखाई पड़ी। हालांकि कीमतें अगर आप यूक्रेन के युद्ध के हिसाब से देखें, जब से यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ था तब से बढ़ोतरी के मुताबिक उससे नीचे आ गई हैं, पर पचासी डॉलर का तेल भी भारत जैसी अर्थव्यवस्थाओं के लिए बहुत महंगा है। पचासी डॉलर का ब्रेंट भारत के लिए बहुत महंगा है, लेकिन अगर भारत सरकार के अपने आकलन देखें तो उन्होंने नब्बे पर आकलन किया था, उस हिसाब से पाँच डॉलर ब्रेंट नीचे आ चुका है। अब यहाँ से आ, से एक महत्वपूर्ण रस्साकशी बाजार में शुरू हो रही है। तेल बाजार में इस समय बेयर्स और बुल्स के बीच में, में तेज खींचतान है और हम इसे लग इस पूरे खींचतान को हम पिछले पाँच छः महीने से देख रहे हैं कि जब तेल की कीमतें एक हफ्ते पचानवे सौ तक जाती हैं, अगले हफ्ते पचासी तक आती हैं और ये सब फ्यूचर मार्केट मार्केट के ट्रेड के सौदे हैं। फिलहाल दो तीन महत्वपूर्ण चीज़ें हमें देखने वाली हैं। एक तो चीन में में लॉकडाउन खत्म हो रहा है, डिमांड वापस खुल रही है, ऐसा माना जा रहा है कि चीन में अब धीमे धीमे डिमांड आना शुरू होगी। अगर ये डिमांड आना शुरू होती है तो बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में नीचे होने का दबाव कम हो जाएगा क्योंकि मांग आगे जाएगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि ओपेक देशों ने पहले ही इसकी संभावना के कारण अपनी जो एडिशनल कैपेसिटीज थी उनको बहुत कम कर रखा था और फिलहाल अभी पूरे ओपेक समुदाय में, पूरे ओपेक तेल उत्पादकों में कैपेसिटीज बहुत कम हैं, निचले लेवल पर हैं और उन्हें इसके उनके पास इस बात का विकल्प मौजूद है कि वो कैपेसिटी इस कैपेसिटी में और भी कमी करें, क्योंकि ओपेक देश उत्पादन बढ़ाने का अपना पिछला वादा भी पूरा नहीं कर रहे हैं।
नहीं सर,
दो महत्वपूर्ण चीजें, और इसलिए कच्चे तेल की कीमत में हमें उस तरीके की बड़ी गिरावट नहीं दिखाई देती दी जो कि एकदम दिखाई देनी चाहिए थी, बल्कि बाजार नीचे आता है थोड़ा सा फॉरवर्ड में। अभी भी अगर आप अक्टूबर की, की या, नव, या नवंबर के फ्यूचर को देखें तो फिर वो नब्बे के आसपास कहीं ट्रेड करता दिखाई दे रहा है। इस बात पर निर्भर करेगा कि यूरोप की मंदी कितनी गहरी होती है। यूरोप की मंदी में मंदी अगर ज़्यादा गहरी होती है तो हमें कच्चे तेल के बाजार पर और निचले स्तर के गिरावट की का असर मिलेगा। पर इसमें एक बड़ा कैविएट है। कैविएट ये है कि कच्चे तेल का हम का तेल का मार्केट, crude oil का मार्केट डिमांड सप्लाई सेंसिटिव है, और चूंकि सप्लाई बढ़ाने वाले लोगों के पास या सप्लाई बढ़ाने वाले देशों के पास काफ़ी ताकत है, तो वे जब भी चाहें वो बाजार की कीमत को रेगुलेट कर सकते हैं। रिसेशन कितनी गहरी होगी इस पर भी बहसें दुनिया में शुरू हो गई हैं। ग्रोथ या रिसेशन होगी या प्योर रिसेशन होगी, इस पर भी जो आने वाले तीन चार महीनों में परिस्थितियां स्पष्ट होंगी वो भी कच्चे तेल की कीमतों पर असर डालेंगी। तो इसलिए शायद सरकार इस वॉलेटिलिटी के कारण भारत में कम में पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी को लेकर हो सकता है थोड़े समय और इंतजार करने की कोशिश करे, क्योंकि अभी कुछ ट्रेंड बनता नहीं दिख रहा है जिस ट्रेंड में जाकर सरकार ये सोच सके। लेकिन हाँ, दबाव तो सरकार पर है क्योंकि कच्चे तेल की कीमतें नब्बे डॉलर से नीचे आ गई और पेट्रोल डीजल की कीमतें वही हैं।
वही बिल्कुल। अब चलिए रुपए की तबीयत पूछते हैं, उसकी तबीयत आजकल ठीक नहीं है, वहां क्या हाल है? लगातार मजबूत हो रहा है अमेरिकी डॉलर की वजह से दुनिया भर की करेंसी की हालत बिगड़ती जा रही है। भारतीय रुपए भी लगातार टूट रहा है। सोमवार को रुपए ने प्रति डॉलर इक्यासी रुपए इकसठ पैसे के आसपास का निचला स्तर छू लिया। इससे पहले कभी डॉलर का भाव इतना ज़्यादा नहीं हुआ। मोटे तौर पे आप इसको ऐसे समझिए कि अब आप एक डॉलर अगर बाजार में लेने जाएंगे तो आपको मोटा मोटी बयासी रुपए का मिलेगा। सर एक चीज समझ नहीं आई, अब तक हम ये देख रहे थे जब जब रुपया अस्सी के ऊपर निकल रहा था आरबीआई आगे आके खड़ा हो जाता था दीवार की तरह। जब से ये अस्सी के पार निकला है आरबीआई बिल्कुल गायब दिख रहा है, ऐसा क्यों?
अस्सी के पार आरबीआई ने एक इंटरवेंशन छोटा सा किया था, लेकिन अब दो बड़े बदलाव हुए। उन दो बड़े बदलावों को हमें करीब से समझना जरूरी। पहला पहला बदलाव ये कि सरकार की तरफ से एक बयान आया पिछले सप्ताह शुक्रवार को कि भारत में रुपया अन्य मुद्राओं के मुकाबले तब भी बेहतर परिस्थिति में है, यानी सरकार किसी भी तरह से रुपए की गिरावट को लेकर बेचैन नहीं दिखाई पड़ी। रुपया अस्सी से पार निकलकर इक्यासी और आज तो हम रुपए की कीमत को इक्यासी पचपन से ऊपर निकलता देख चुके हैं। तो सरकार के अंदर ये समझदारी है, सरकार के अंदर या ये ये एहसास हो गया कि फिलहाल रुपए की ढलान को गिर को रोका नहीं जा सकता, इसलिए इसे लेकर बहुत ज़्यादा चिंता करने की, बहुत ज़्यादा डर फैलाने की या बहुत ज़्यादा पैनिक में जाने की जरूरत नहीं। ये संकेत रिजर्व बैंक के लिए साफ था। और पॉलिसी लेवल पर भारत में रुपए की कीमत तय करना का जो राजनीतिक फलितार्थ है वो दिल्ली से नॉर्थ ब्लॉक से तय होता, तो वो संकेत स्पष्ट था, इसलिए आज रुपया लगभग अपने फ्री फॉल की तरफ जाता रहा बाजार में। तो पहली चीज तो ये थी। दूसरा जो महत्वपूर्ण बात ये कि अब सरकार को ऐसा करने पर क्यों मजबूर होना पड़ा, उसकी सबसे बड़ी वजह ये, ये है कि आ, डॉलर इंडेक्स आज रिकॉर्ड ऊंचाई पर फिर से पहुंचा। उस हालांकि डॉलर इंडेक्स में मजबूती की वजह शुभम यूरोप की मुद्राओं में गिरावट ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, क्योंकि डॉलर और यूरो की, यूरो और डॉलर और पाउंड की पैरिटी काफ़ी महत्वपूर्ण है डॉलर इंडेक्स को बनाने में। और आज पाउंड की क्या हालत हुई जिस पर हम आगे बात करेंगे, यूरो भी काफ़ी निचले स्तर पर था, इसलिए डॉलर इंडेक्स में मजबूती आई। ऐसी स्थिति में जबकि डॉलर इंडेक्स मजबूत हो रहा है, रिजर्व बैंक को एहसास हुआ है कि विदेशी मुद्रा भंडार को झोंकने से शायद कोई बड़ा फायदा नहीं है।
फायदा होने वाला है नहीं,
और एक बार मनोवैज्ञानिक रूप से से रुपए की गिरावट स्वीकार कर ली जाए, फिर उसे थोड़ा ढीला छोड़ा जा सकता। और तीसरी और सबसे बड़ी बात यह कि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार दो साल के न्यूनतम स्तर पर आकर खड़ा हो गया है। रिजर्व बैंक 100 बिलियन डॉलर के आसपास डाल चुका है जनवरी से अभी तक रुपए को की गिरावट को रोकने और बचाने में। यहां के बाद अब जितना भी हर प्रत्येक बिलियन डॉलर जो रुपए की गिरावट को बचाने में बाजार में डाला जाएगा, वो घूमकर अगले हफ्ते रुपए को ही कमजोर करेगा। और ये वो दुष्चक्र है, ये वो विशेष साइकिल है जिस पर हम लगातार Money Central में चर्चा करते रहे कि जब रुपए को कमजोर करने वाली अंतर्राष्ट्रीय ताकतें या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, पर जो फैक्टर्स हैं वो रुपए की कमजोरी में कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, तो रिजर्व बैंक ने शायद समझदारी दिखाई है कि उसने इसे अपने स्तर पर इस पर स्थिर होने दिया। और तीसरी और चौथी और अंतिम बात यह कि भारतीय शेयर बाजारों में जो तेज गिरावट आ रही है, जो हमने दो दिन से गिरावट देखी, खासतौर से अमेरिकी फेडरल रिजर्व की तरफ से ब्याज दरों में बढ़ोतरी के बाद, वो भी एक बड़ा फैक्टर है जिसके कारण रिजर्व बैंक अब बाजार में हाथ डालकर इसे रोकने की कोशिश करना भी उसके लिए व्यर्थ हो जाएगा। तो इसलिए भी हमने देखा कि बाजार में डॉलर्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा निकली और इसलिए रुपए पर आज हमें पूरे दिन अभी तक, जब तक हम चार बज के पंद्रह मिनट तक इसको शूट कर रहे हैं, rupee के चार्ट में हमें रिजर्व बैंक के इंटरवेंशन का कोई संकेत आज हमें नहीं दिखाई दिया।
कोई प्रमाण नहीं।
लेकिन और ऐसा लगता है कि रिजर्व बैंक अब ये कोशिश करेगा कि वो अपनी मौद्रिक पॉलिसी की समीक्षा जो इस हफ्ते होने वाली, वहां से ब्याज दरों में बढ़ोतरी के जरिए रुपए को थामने की परोक्ष कोशिश करे।
सर, इस तर्क में सरकार के जो आपने जिक्र किया ना कि सरकार की तरफ से ये तर्क दिया जा रहा है कि अन्य मुद्राओं के मुकाबले भारत की मुद्रा कम गिरी है, ये कितना मतलब वाकई क्या संतोष करने वाली बात है?
हाँ, दिल के खुश रखने को गालिब ख्याल अच्छा है, लेकिन अन्य मुद्राओं के मुकाबले भारत की कम की मजबूती से से कोई प्रत्यक्ष रूप से भारतीय अर्थव्यवस्था को लाभ नहीं, बल्कि इसे अगर आप प्रकारांतर से देखें और दूसरे नजरिए से देखने की कोशिश करें तो जिन मुद्राओं की तुलना में भारतीय रुपया मजबूत है वो हमारे निर्यात बाजार हैं, वहां हम एक्सपोर्ट करते हैं, और उनकी मुद्राएं अगर हमारी तुलना में कमजोर हैं तो हमारे निर्यातकों के लिए वो अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि हमारी प्रतिस्पर्धात्मकता उससे टूटती है। जैसे आप यूरो को देखें, अभी हम यूरोप, ब्रिटेन से, यूरोप से आ, से नए का, कारोबार की, नए व्यापार नए व्यापार समझौतों की बात कर रहे हैं, या हम मध्य पूर्व के देशों से नए व्यापार समझौतों की और एफटीए की बात कर रहे हैं, वहां जब हम निर्यात करेंगे और उनकी मुद्रा हमसे ज़्यादा कमजोर है तो हमारे निर्यात हमारे हमारे निर्यातकों के लिए प्रतिस्पर्धा और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो दुनिया की मुद्राओं का ये जो पूरा ढांचा वो इतना कॉम्प्लेक्स है कि इसमें ज़्यादा ताकत या ज़्यादा कमजोरी दोनों ही तरह से से ये नुकसान करती है। तो इसका एक संतुलन और बैलेंस होता है। तो आप ये कह सकते हैं कि अगर आप चार्ट पर देखो तो आपको सबसे खराब स्थिति में में आ, श्रीलंका का रुपया लगेगा, बांग्लादेश का रुपया लगेगा, सबसे खराब स्थिति में आपको यूरो या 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 पाउंड दिखाई देंगे। इस समय उनकी तुलना में रुपए की गिरावट कम दिखाई देती है। पर जैसा हमने हम लोगों ने economy में एक बार विस्तार से डॉलर की डॉलर और रुपए की कीमत पर चर्चा की थी, तो रीर की बास्केट में देखें आप, रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट की बास्केट में देखें तो रुपए की गिरावट कम दिखती है। पर जब हम नीर की बास्केट में जाते हैं, नेट इफेक्टिव एक्सचेंज रेट की बास्केट पे जाते हैं, जहां भारतीय मुद्रा की तुलना व्यापार भागीदार की मुद्रा से तुलना तुलना होती है, तब मजबूती हमारे लिए नुकसान का सबब होती है।
नुकसानदेह करते हैं।
और इसलिए हमें कहीं ना कहीं भारत के निर्यात में जो पिछले दो तीन महीनों में गिरावट आई है उस पर इसका असर दिख रहा है, क्योंकि वही बाजार भारत के प्रमुख बाजार ने निर्यात के, जिनकी मुद्राएं भारत की तुलना में ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हैं या ज़्यादा टूटी हुई हैं। तो ये उसका एक दूसरा हिस्सा है जिसे हम इसे इस तरह से समझ सकते हैं।
सर, एक टिप्पणी शेयर बाजार पे और आज चौथा दिन लगातार था, सेंसेक्स नौ सौ तिरपन अंक गिरकर बंद हुआ है। एक समय ऐसा था जब निफ्टी ने सत्रह हज़ार का भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट तोड़ दिया था, हालांकि क्लोजिंग उसकी थोड़े से ऊपर आई है। क्या आपको लगता है रुपए की कमजोरी का ही असर है जो बाजार को भी डरा रहा है?
रुपए की कमजोरी का असर यूरोपीय अर्थव्यवस्थाओं में मंदी की अब स्पष्ट भविष्यवाणियां होने लगी, हम आगे बात करेंगे। तो आज हमने देखा कि अमेरिका से ज्यादा यूरोप की अर्थव्यवस्थाओं का दबाव और असर हमें भारत के शेयर बाजार पर दिखाई दिया। वैसे भी भारत के शेयर बाजार को ये में अब ये बात स्पष्ट रूप से से स्थापित हो रही है कि जैसे जैसे ब्याज दरें बढ़ती रहेंगी और अमेरिका के फेडरल रिजर्व ने हार्ड लैंडिंग की बात कह दी है, ऐसी सिचुएशन में भारतीय शेयर बाजारों में लंबे समय तक कोई बड़े तेजी के मोमेंटम की गुंजाइश नहीं दिखाई देती। हालांकि बाजार में बाद में थोड़ी रिकवरी हमें इसलिए दिखाई पड़ी कि शायद यूएस फ्यूचर्स का डेटा आया था जो थोड़ा पॉजिटिव दिखाई दे रहा था, जिसके बाद हमने आज बाजार में निचले स्तर से थोड़ी सी थोड़ी सी बढ़ोतरी देखी। लेकिन बाजार में दबाव है, आज सारे सेक्टर, सारे इंडाइसेस डाउन थे और ये एक बड़ी वजह है कि अब हमें महंगाई और महंगाई के बाद ब्याज दरों में बढ़ोतरी के रिपल इफेक्ट दिखने लगे हैं और ये रिपल इफेक्ट अब शुरू हुए हैं, अब आना शुरू हुए हैं। अब हमने पहली बार आज ब्रिटेन में के, के बाजार में में हम देखा, राउट देखा, यूरो में देख, यूरोप बाजारों में देखा। इसके बाद अन्य बाजारों में भी हमें इसका असर धीमे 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 दिखाई देने लगेगा और ये वो तैयारी है जो अमेरिकी अर्थव्यवस्था में, में ब्याज दरें बढ़ने और डॉलर की मजबूती को लेकर दुनिया के देश कर रहे हैं। तो शेयर बाजार हम लगातार शुरुआत से कह रहे हैं कि ऐसी परिस्थिति में जब भारतीय नज़रिए से चीज़ें अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में और घरेलू अर्थव्यवस्था में बहुत सकारात्मक नहीं है, चाहे आप कच्चे तेल की कीमतें देखें, डॉलर की मजबूती देखें, भारत में आने वाली विदेशी पूंजी देखें, तो भारतीय शेयर बाजार बाजार लड़खड़ाते रहेंगे, साइडवेज मूव करते रहेंगे। भारत अगर आप बाजार में नियमित निवेश कर रहे हैं तो इस समय सिर्फ एक सूचकांक देखिए कि भारत की वॉलेटिलिटी का इंडेक्स क्या कहता है।
क्या कहता है?
वही एक सूचकांक है जो शायद इस समय बाजार की नब्ज समझने में आपको मदद करेगा, जिसको हम विक्स कहते हैं। और अगर वो ऊंचा है तो बचकर रहिए बाजार में, क्योंकि बाजार में तेज उतार चढ़ाव का खतरा लगातार बना होगा।
अब रुपए से आगे बढ़ते हैं। दुनिया की अन्य मजबूत करेंसी की हालत भी डॉलर के मुकाबले पतली होती जा रही है। ब्रिटिश पाउंड की कीमत घटकर डॉलर के बराबर आ गई, यानी अब हर एक डॉलर में आप एक ब्रिटिश पाउंड ले सकते हैं। हालात ऐसे हैं कि सोमवार को सीएमई ग्रुप की करेंसी एक्सचेंज पर पाउंड की ट्रेडिंग रोकनी पड़ी। कुछ ऐसा ही हाल यूरो का भी है। डॉलर के मजबूत होने के साथ साथ दुनिया भर की करेंसियों पर दबाव बना हुआ है। सोमवार को डॉलर इंडेक्स 20 साल की ऊंचाई पर पहुंच गया। इंडेक्स ने 114.44 का ऊपरी स्तर छुआ। सर, पाउंड की इतनी बुरी हालत क्यों हो गई?
पाउंड की इतनी बुरी हालत हालत ने हम जैसा हम लोग शुरुआत से, से इस पर चर्चा करें, पाउंड की इतनी बुरी हालत ने यूरोपीय अर्थव्यवस्था के भीतर गहरे संकट का संकेत दिया है और इसलिए अब अमेरिका से ज़्यादा फोकस यूरोप की अर्थव्यवस्थाओं पर है। वैसे भी यूरोप पर मार्च और इस साल फरवरी से यूरोप पर सबसे ज़्यादा फोकस है दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में। पुतिन के यूक्रेन पर हमले के बाद गैस की कीमतें, एनर्जी प्राइसेस बढ़ने के कारण, यूरोप की अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्थाओं में कई सारी राजनीतिक उठापटक और फेरबदल के कारण ब्रिटिश पाउंड के इस गिरने की बड़ी वजह यह थी कि ब्रिटे ब्रिटेन की सरकार, जो नई सरकार आई और उसके मन, आ, उसके वित्त मंत्री ने जो नया पैकेज जारी किया टैक्स कट का, उसने बाजार को बुरी तरह तितर बितर कर दिया। अब आप सोचेंगे ऐसा क्यों हुआ? आ, ये पैकेज तो economy को प्रॉप अप करने के लिए लाया गया था, टैक्स में रियायतें देने से तो अर्थव्यवस्था झूमती है। भारत का तो हमारा नतीजा ये कि जब भी सरकार कारपोरेट्स को टैक्स में में रियायत देती है तो स्टॉक मार्केट झूमता है, पर यहाँ ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था में इसका बिल्कुल उल्टा असर हुआ। ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था गहरी महंगाई की और मंदी की चपेट में है, मंदी की तरफ बढ़ चुकी है। इस पैकेज का बाजार ने यह मतलब निकाला कि चूंकि बाजार में डिमांड नहीं है और इस पैकेज से यूके के बजट में जो लॉसेस होंगे उसके कारण सरकार को और ज़्यादा बॉन्ड की बोरोइंग्स करनी पड़ेंगी।
करनी पड़ेगी
और अगर सरकार को और ह्यूज पैकेज है ये, करीब करीब इस पैकेज का आकार आ, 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 फिलहाल जो घोषित घोषित किया गया है, ये इस पैक, इस पैकेज से आ, का असर बाजार पर हमें दिखाई दिया कि आ, पाउंड के पर दबाव बना, क्योंकि महंगाई के बीच में अगर सरकारें और ज़्यादा कर्ज लेने के लिए आगे जाने की तैयारी करती हैं तो उसका असर बाजार के सेंटीमेंट पर पड़ता है और इसलिए इस पूरे पैकेज का पैकेज से अर्थव्यवस्था को कोई फ़ायदा होता नहीं दिखाई दिया। और हमने ये देखा कि इन्फ्लेशन दस फीसदी के रिकॉर्ड पर है, नौ नौ दशमलव नौ फीसदी फीसदी के रिकॉर्ड पर है और इन टैक्स कट्स के सहारे लोग बाजार में कोई अर्थव्यवस्था में कोई रिकवरी होती नहीं देख रहे हैं, बल्कि उनको ये लग रहा है कि आने वाले समय में जब लोग खपत ही नहीं होगी, महंगाई इतनी बढ़ी हुई होगी, तो सरकार के पास टैक्स का कलेक्शन कम होगा और उसे और ज़्यादा कर्ज उठाना पड़ेगा। और इसका असर हमें पाउंड पर दिखाई पड़ा। पाउंड ऑलमोस्ट डॉलर डॉलर की पैरिटी में पहुंच गया और पाउंड की इतनी बड़ी गिरावट ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था में मंदी का इशारा कर रही है।
सर, आखिरी सवाल मेरा मंदी को ही लेकर है। ये संभावना, ये आशंका कितनी गहरी है कि मंदी जो है वो यूरोप के दरवाजे तक पहुंच गई?
मंदी यूरोप के दरवाजे तक पहुंच गई। इसमें दो बड़े घोषणाएं हमारे पास आई। एक तो ब्रिटेन को लेकर जो घोषणा हमारे सामने आई वो ब्रिटेन के अपने बैंक ऑफ इंग्लैंड ने ही कही। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने ही कहा कि ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था शायद अगले एक महीने से डेढ़ से आधिकारिक रूप से मंदी में चली जाएगी। दूसरी दूसरी भविष्यवाणी आज ओईसीडी की तरफ से आई, जो कि विकसित देशों का संगठन है। उसके मुताबिक जर्मनी 2023 में आधिकारिक रूप से मंदी में प्रवेश कर जाएगा। और कुछ और भी अर्थव्यवस्थाएं जो ऑलमोस्ट मंदी के किनारे खड़ी हुई हैं, दक्षिणी यूरोप, सदर्न यूरोप की की अर्थव्यवस्थाएं, उन पर भी मंदी की आशंका गहराती दिखाई दे रही है। एक और महत्वपूर्ण समस्या जो यूरोपीय अर्थव्यवस्था में हमें दिखाई दे रही है वो ये कि यूरोप की अर्थव्यवस्थाएं यूरोजोन के अंदर हमें अब अलग अलग देशों के अलग के पर इस पूरे संकट के अलग अलग असर दिखाई दे रहे हैं। हालांकि पाउंड उससे बाहर है पर वो यूरोप का हिस्सा है, पर जर्मनी ज़्यादा गहरे दबाव में है, फ्रांस उतने दबाव में नहीं है। यूरोप की बाकी अर्थव्यवस्थाओं में ब्याज दरों में अलग अलग तरीके से से बदलाव और महंगाई की दर में अलग अलग बदलाव दिखाई दे रहे हैं। ये बड़ी वजह है कि यूरोप में मंदी शायद पहले दुनिया में आएगी वो, और अगर ओईसीडी की माने तो ये मंदी लगभग एक साल चलेगी यूरोप की अर्थव्यवस्थाओं में।
एक साल चलेगी
और अगर एक साल मंदी रहेगी तो उसका असर फिर हमें शेयर बाज़ारों पर दिखाई देगा और वही हमें आज भारत के शेयर बाजार में और दुनिया के शेयर बाजारों में गिरावट के तौर पर हमें सामने आता दिखाई दिया।
तो ये है बेचैनी की वजह रुपए में, यह है बेचैनी की वजह शेयर बाजार में, और केवल भारत के नहीं पूरी दुनिया की करेंसी और पूरी दुनिया के शेयर बाजार इसी बात से थर्रा रहे हैं कि आखिर मंदी कितनी गहरी होगी। आज के Money Central में इतना ही। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। कल फिर आपसे मुलाकात होगी शाम को सात बजे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
का तमाम ये कंबोज माल है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।